नमस्कार अभिवादन स्विकार कीजिए हरप्रीत कौर का आप देख रहे हैं योग पर आधारत हमारा ये विशेश कारिक्रम योग शक्ती ये कारिक्रम हम आप के लिए लेकर आते हैं आयुश मंत्राले भारत सरकार के मुरार्ची तिसाई नाशनल इंसिट्यूट ओफ योग और NCERT के सौजने से हम आपको बताना चाहेंगे कि इस कारिक्रम का सजीव प्रसारन आप देख रहे हैं हमारे एविद्या चानल नमबर 6-12 पर और साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चानल NCERT ओफिशल पर और आज का हमारा टॉपिक है बहुत ही खास हमेशा की तरह जी हाँ योग पर विमिन आज इस विशे पर हम चर्चा करेंगे क्योंकि ये एक लाइव और इंटराक्टिव सेशन है तो हम सबसे पहले आपको बता दें कि अगर आप भी इस चर्चा का हिस्सा बनना चाहते हैं जी हाँ योग असन और क्रियाएं तो आप देखेंगे ही लिकिन इसके साथ ही आप हमारे एक्सपर्ट से डिरेक्ली बात भी कर सकते हैं तो सबसे पहले आप नोट कर लीजे हमारा फोन नमबर जो है डाबल एट डाबल जीरो डाबल फॉर जीरो डाबल फाइफ नाइड इसके अलावा अगर आप कोई भी सुझाव, प्रतिक्रिया, राइ या क्वेस्टिन्स एमेल के माध्यम से हम तक पहुँचाना चाहते हैं पर जाकर अपने क्वेस्टिन्स टाइप करके भी हमें इंस्टेंटली भेच सकते हैं और हमसे कनेक कर सकते हैं तो चलिए आप हम आपको इंटर्ड्यूस कराते हैं हमारे आज के एक्सपर्ट से आज हमारे साथ योग इंस्ट्रक्टर के रूप में मौजूद है मिस कंचन श योग आपका भी स्वागत है तो व्यूवर्स स्टूदेंट्स हम आपको बताना चाहेंगे कि यह बहुत जादा जरूरी है कि हम अलग-अलग हिस्सों के बारे में अवेर हैं जहां तक हमारी बॉड़ी और माइंड का सवाल है लेकिस योग इस नाथिंग बट इट मीज बहुत किरोसिटी मेरे मन में ला रहा है क्योंकि अकसर हम जो भी योग आसन करते हैं हम देखते हैं कि उसे सभी प्राक्टिस करते हैं लेकिन योग फॉर विमन जो आज का हमारा सेशन है यह ऐसा क्यों जे तो आपने डेफिनिशन के साथ यह अपना आंसर खुद भी दे दि है जैसा कि योग का जो शाबदी करते है वो होता है जोढना, यूणियन सो नौनारी है, जो एक शक्ति प्रतीक है, जोढने का, सदभाव त्याक का, समर्पन का, विश्वास का और सम्विद्ना का, तो उसके लिए योग का अभ्यास एक तरीके से उसी प्रकार है कि जैसे एक बहुत ही सुन्दर चित्र को आपने बहुत बारीकी से और सुन्दर सजा दिया तो योग अपने आप में पूर्ण है वैसे एक नारी अप योगदान किस तरीके से दे रही है वो आज सभी को उसके उधारन की जरुवत नहीं है प्राचीन सभिताओं से लेकर आज नारी का जो स्थान है वो सर्वोचम है सर्वोपरी है इसलिए तो कहा जाता है यत्र नारिस्तु पूजनते रमंते तत्र देवता अधार जहां पर नारियों की पूजा होती है वहां पर देवताओं का निवास होता है और जो योग है वो हमारी भारतिय संस्कृति की पुरातन धरोहर है संपता है और वह नारिश शक्ति के लिए एक तरीके से एक बहुत बड़ा आधार बुद्स तंब तयार कर सकती है आप अपने जो डेल आप बहुत टाइम तक सपोज आप बहुत देर तक बैठे हुए हैं खाना पका रहे हैं खड़े हुए हैं बहुत देर तक घर का कोई भी ऐसा काम करें जिसमें आप अपने पोस्टर के लिए अवेर नहीं है तो धीरे धीरे वह पीन क्रिएट करने लग जाता है चाहे वह कम करने की क्षमता है वो और जादा बढ़ जाएगी अगर आप अपने वर्क प्लेस पर देखे तो आज जो कॉंपिटिटिव यूग है जिसके अंदर हर एक समय एक नई चुनोती है आपके सामने और उस वक्त जब आप योग का अभियास करते हैं तो आपका विवेक बढ़त जरूरी है और जहां तक बात आती है विमन की तो अफकॉर्स वो नर्चरर्र होती है वो होमेकर्स होती है वोर्किंग प्रफेशनल्स होती है एक तरस देखा जाए ना सिर्फ अपने घर परिवार बलकि एक समाज को बांधने का भी काम करती है और उनके लिए स्पेशल पदमासन संभव ना हूँ जमीन पर बैठना आप आराम से अपने बैट पर भी बैठ सकते हैं कुर्सी पर भी बैठ सकते हैं सहज और शांत होते हुए धीरे धीरे अपनी कोमलता से आखों को बंद करें बंद आखों से अपने पूरे शरीर को एक बार देख चाहें अप्या भर एक लंबा गहरा श्वांस, धीरे धीरे पूरा खाली, पुना एक लंबा गहरा श्वांस, धीरे धीरे खाली, शरीर श्यांत, मन स्थिर, विचार पुरी तरह शित्र, हाथों की ज्यान और चिनमुद्रा, एक बार दिर गूम के उच्चारण के साथ, गायतरी मंत्र का उच्चारण, खरिया लंबा गहरा श्वांस, अम् नियम भर्गो देवस्य धीमही थीयो योना प्रचो दया अम शांते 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 हे धीरे से दोनों हाथों के नमस्कार मुद्रा हाथों पे घर्षन करें और कपने माकरतिक अपनी पलकों पर रखते वे धीरे धीरे आंकों को खोलें चले अभ्यास को प्रारम करेंगे हम शोधन क्रियाओं के साथ शोधन क्रियाओं आपकी कपाल भाती एक तरीके से डिटॉक्सिफिकेशन प्रॉसेस है जो आपके शरीर से जो भी विकार है अशुद्धिया उनको दूर करती है विशेश ज्यान हाई प्लड प्रशर की सजक्ता बनी रहेगी एक बार देख जाएंगे कमरकरदन बिलकुल सीदी अपने स्थान पर सहज भाव से बैठे वे एक लंबा गेरा श्वांस बरें और पूरा अपने मुझ से पहले खाली कर दें अप्रारम करें कपाल भाती पेट वाले भाके लगातार फिलप करना है अच्छे से उसको मुमिंट देना है एक्टिव एक्जिलेशन श्वांस प्रश्वांस को लगातार बनाए रखना है तीरे से वापस रिपिटेशन से आप अपने अकॉर्डिंग अपने क्षमता के अनुसार बढ़ा सकते हैं जैसे जैसे आपको सहज लगे प्रारम्भी की स अब आगे के अभ्यास की तरफ बढ़ेंगे और अपने इस्तान पर खड़े होकर किये जाने वाले अभ्यासों की तरफ चलेंगे अभी जो हम आगे की क्रियाएं करेंगे वह चालन क्रियाएं हैं और सुक्ष्मियायाम है जो ब्रीधिंग के साथ प्रारंभ हो रहे हैं तो उसमें आप विशेश ध्यान वही रखेंगे कि अगर हाई ब्लड प्रशार हाइपर टेंशन तो आप रैपीड इनहेल रैपीड एक्सेल ना करें आप उसको गहरा और लंबा करने की कोशिश करें चाले पहला है बुद्धी तित्धा धृती शक्ति विका सकते दोनों पेरो लंबा गहरा श्वांस या फिर रैपीड इनहेल रैपीड एक्सेल बुद्धी तित्धा धृती शक्ति विका सकते आपके विवेक को बढ़ाता है आपकी मेमरी पावर को इंक्रीज करता है और ब्रेधिंग जितनी एफिशेंटली आप कर पाता है उससे आपके शरीर में न श्वांस प्रस्वांस को साधारण और सामाने करेंगे थीरे से आगे की तरफ बढ़ते हुए आज क्या जो पहला चालन करिया है वो है ग्रिवा शक्ति विकासक गर्दन का मुवमेंट करना है श्वांस को भरते हुए अपनी गर्दन को पूरा उपर की तरफ उठाईए श् सर्वाइकल वर्टी ब्रास को ध्यान में रखना है और आखे खुली रखनी है जिनको सर्वाइकल स्पॉंडलाइटिस की दिक्कत है वो गर्दन को नीचे नहीं जुकाएंगे श्वांस को भरते हुए सेंटर में ग्रिवा शक्ति विकासक की दूसरी क्रिया दाएं से बाए अपनी गर्दन को घुमाएं ध्यान रखें कि आपकी ठुड़ी आपकी कंधे के पारलल आएगी समाना अंतर आनी चाहिए कंधा उपर नहीं उठेगा हाथ और पूरा शरीर बिलकुल खिचा हुआ समस्तिती में खड़ा हुआ श्वांस को भरते हुए अपने मूव्मेंट क श्वांस को भरते हुए सामाने यहीं से दाएं से बाई और अपनी गर्दन को जुकाना है ध्यानी इसी बात का कि कंधा उपर नहीं उपना चाहिए खीचतान बहुत जादा नहीं करनी है बहुत आराम आराम से अपने अभ्यास के साथ बने रहना है थीरे से वापस और एक यहीं से रोटेशन करना है श्वांस को भरते वे बिल्कुल अच्छे से घुर्णन कीजिए 180 डिग्री धान रहे हैं जब आप गुर्णन कर रहे हैं गृवा शक्ति विकासक में तो उसमें आप उस वर्टीब्रास को स्ट्रेंदन कर रहे हैं उनकी मोबिलिटी को बढ़ा र थीरे से वापस थीरे से वापस अगला हमारा अभ्यास वही चालन कर रहे हैं कंधे वाले भाग के लिए क्योंकि जब पूरे दिन भर काम करते हैं तो ठकाव और सबसे ज़्यादा आपकी गर्दन और कंधे वाले भाग पर आपको मैसूस होती है लगातार इस तरीके से हम अ आजो बाजो में फैलाते हुए हथेलियों को ऊपर की तरफ मोडते हुए उंगलियों को आपस में मिलाए कंधे पर रखे और पूरा घुर्णन कीजिए अच्छे से रोटेशन सकंध चक्र ध्यान A, B, C अवेर्नेस ब्रेथ और कैपेसिटी जितनी आपकी अवेर्नेस आपक के विप्रेतिशा में, मुवमेंट को बिल्कुल स्लो करना है, ठ्यान रखना है कि आपके जो स्कैपुला वाला रिजन है जो शोल्डर ब्लेट से वो अच्छे से मुवमेंट उसका आप महसूस कर सकें, ठीरे से वापस अगला हमारी जो चालन क्रिया है वो है कोहनी शक्ति विकासक, कोहनी शक्ति विकासक के लिए अपने दाएं हाथ को सामनी की तरफ सीधा कीजी और बाएं हाथ को सपोर्ट देते वे बाइसेप्स पर, कोहनी से पीछे वाले भाग की तरफ, अब श्वांस को भरते वे अपनी कोहनी को मोड़िए अपने कंदे के पास लेकर जाए हतेली को और श्वांस को खाली करते वे हाथ फिर से सीधा कर दीजे कोहनी शक्ति विकासक यह डाइनमिक मोमेंट्स हैं मतलब क्रिया का मतलब हो गया कि लगातार चल रही है तो उससे आपके जो आगे के आशन के लिए आप उसकी मोबिलिटी को बहुत अच्छे से बढ़ाता है हाथ का सपोर्ट इसलिए लिया है ताकि हाथ बार-बार नीचे मोमेंट ना हो एक स्थिर पोजिशन में आपका हाथ रह और सारा जो भी खिचाव है जो भी तनाव आपको मैसूस हो सिर्फ आपकी कोनी वाले भाग पर ह शरीर को बिल्कुल स्थिर रखना है धीरे से वापिस अगला हमारा अभ्यास है मने बंद चक्र उसके लिए बहुत ही अच्छा अभ्यास है आपके रिस्ट जॉइंट के लिए दोनों हातों को सामने की तरफ सीधा कीचिए अंगुठा अंदर उंगलिया बाहर मुठी है आप महसूस करेंगी कि आपका जो सारा अच्छा खासा आपका जो तनाव है आपके जो जॉइंट है रिस्ट जॉइंट उस पर आपको महसूस होगा और यह अप जब भी बैठे हो जब आपके पास टाइम हो जब आप फ्री हो आप यह मुमेंट कर सकते हैं क्योंकि दिख काम करते तो हलका हलका जो पिंचिंग पेंं होता है वो इससे खतम हो जाएगा और जब पेन नहीं होगा इरीटेशन नहीं होगी तो काम करना में मजाएगा चे धीरे से वापस अब हम आगे की तरफ बढ़ेंगे अपने पैर के लिए गुल्फ चक्र जो आपका पैर है उसको अराम से बैलेंस बनाते हैं जिन लोगों का वजन बहुत जादा हो ध्यान रखेगा वो दिवार का साहरा ले सकते हैं अपने दाएं पैर को सामने की तरफ सीधा कीजिए और सारी दिक्कते होने लगती है तो उन सब चीजों से छुटकारा मिलता है गुल्फ चक्र तीरे से एंटी क्लोक्वाइस सेम पैर के साथ बहुत बढ़िया दूसरे पैर के साथ दोरा जाएंगे अब जिन लोगों का वजन बहुत जादा हो और वो खड़े ओकर ना कर सके वो चेर पर बैठ कर भी इसको कर सकते हैं दिवार का सहरा भी लेकर कर सकते हैं बैलंसिंग आसान है तो विशेष धान रखना है बहुत सजक को बिल्कुल ठीला छोड़तेंगे अभी तक जो भी चालन क्रियाएं आपने करी हैं उनके प्रभाव को अपने शरीर पर महसूस होने देंगे आपने ब्रीधिंग प्राक्टिस की है आपने नेक शोल्डर और अपने जो एंकल का मुवमेंट किया है उसके प्रती पुरी तर शांत और शिदिल करते हुए दोनों पेरों को वापस मिलाय arriv हमारा आज का पहला क्या जाने वाला आसन है ताड़ासन ताड़ासन के लिए अपने दोनों पेरों को पंजू का पस में मिलाये शरीज को पुना समस्तिति में लेकर आईए श्वास को भरते वे दोनों हातों को सामने की तरफ खीचिए हथेलियों को आपस में फसाते हुए इंटरलोग कीचिए अपनी उंगलियों को और हातों को उपर की तरफ शरीर से उपर की तरफ खीच दीजे बिलकुल तेरे धिरे ध्यान के इसे दधन रखना है इस चीश का कि आप अगर बहुत जादा अस अज मैसूस करें तो दिवार के सहारे के साथ आप इसको कर सकते हैं यह आपके पैर की मासपेश्यों को मजबूत करता है शरीर को एक धाजा प्रदान करता है अपनी कमर के दर्द को खतम करता है और आपके शरीर क च्रांस को खाली करते हुए वापस नीच बैलिंस बनाना है थोड़ी देर तक रुकना है संभव हो सहज हो उतने देर तक अभ्यास को करना है प्रारंबी की स्रति में पांस से दस काउंटिंग करनी है और उसके बाद में जैसे जैसे आपको लगी कि आप इस अभ्यास में औ अपने दोनों पेरों की बीच में अपने कंदे जितनी दूरी करें अपने दोनों हातों को सामनी की तरफ अपने शरीर से वैसे ही सीधा करें अंग फसाले हातों को उपर की तरफ खीचे अब ध्यान रखना है जब आप जुक रहे हैं अपनी दाई तरफ तो आपको आगे से नहीं अपने ओबलीक से पूरा स्ट्रेश मैसूस करते हुए जुकना है श्वास प्रश्वास होल्ड नहीं करना है जितना संभव उतना सेज रुकना है थोड़ी देर के लिए उसासन में तीर्यक ताड़ासन दस तक गिंती करनी है तस नो आठ साथ छे पांच चार तीन दो ए दीरे से वापस और दूसरी तरफ जाना है जब आप इस अभ्यास को कर रहें तो आपकी चाती पूरी तरह से एक्सपेंशन रहें आपका जो साइड मसल से जो ओबलीक मसल से उनमें अच्छा खासा तनाव रहें हाथ बिल्कुल सीधे रहें कौन या लोक रहें दोनों पूरा खाली जब आप देखेंगे कि आप इस अभ्यास को थोड़ा सा लंबे समय के लिए करते हैं तो यह बहुत जादा आपको एक तरीके से आप जब इस अभ्यास में लंबे समय तक बनते तो आप ब्रेथ को होल्ड करते हैं अन्वांटेड कॉंटरक्शन एक स्ट्रेस शारीम डालते हैं वह को नहीं करना करें जार। परंतु ध्यान रखें कि आपको श्रीर में तनाव में के साथ नहीं करना चहरे पर मुस्कुराहाट के देखेंगे कैसे करना है कटी चक्रासन तो धीरे से अपने स्थान पर जैसे आप खड़े थे उसी इस्तती में खड़े ही रहना है पैरों में वही कंदे जितनी दूरी रखनी है ताकि आप बैलेंस को बना सके ध्यान रखिएगा श्वास को रोकना नहीं है आखों को बंध नह जाने की कोशिश करनी है और श्वास को भरते वे धीरे धीरे जाना है पीछे कटी चक्रासन वील पोस है अब डॉमिन के आराम से बिलकुल आराम आराम से अपनी क्षमता को देखते वे इसलिए मैंने कहा है ए बीसी अवेर्नेस आपके शरीर पर ब्रेथ आपकी होल्ड नही है तो अपने शरीर को पूरी तरह देखना है पहले जो आपने अभी अगर लगा है कि कोई भी अनीजी हुआ है तो थोड़ी देर रुखिए एक लंबा गेरा श्वांस लीचे पूरा खाली कीचिए उसके बाद में आगी की तरफ बढ़िया तो अगला जो हमारा अभ्यास ह वह बहुत खास है पाद हस्तासन खास किस वज़े से हैं क्योंकि वह आपके पूरे शरीर में जो आपकी सबसे महत्पूर्ण मसल्स होती हैं हम्स्ट्रिंग्स उनके खिचाव में बहुत जादा कार गर रहता है पैर जब ज़्यादा तर हमारे अमोमन पैरों में दर्द होता और जादा इंप्रूव करने के लिए बहुत अच्छा भ्यास है विशेश ध्यान चिन लोगों को कमर में लंबर स्पॉंडॉलाइटीस है सैटिका है या फिर कोई भी डिस्क स्लिप की दिक्कत है वो लोगी सब्यास को सिर्फ 90 डिग्री तक ही करेंगे उसे नीचे नहीं ज करते इससे नीचे उनको नहीं जाना है वेट को हलका शिफ्ट करना है अपने टोस के तरफ आपका पूरा खिचाव आपकी हेंस्ट्रिंग प्याना है अब श्वांस को खाली करते हुए बिल्कुल धीरे धीरे नीचे जाना है बाध हस्तासन माथे को बिल्कुल रलाक्स शरी बिल्कुल शांत बहुत ही अच्छा अभ्यास आपके पैरों के लिए और आपके पूरे शरीर के लिए थोड़ी देर के लिए हां पर रुकेंगे फाइफ फोर थ्री टू वान धीरे धीरे बिल्कुल धीरे धीरे जैसे गयते गर्दन को उपर उठाया हातों को खीचा 90 अभ्यास खड़े हो करके जाने वाले आसनों में उसके लिए आप अपने इस्थान पर जिस तरीके से भी हैं उसमें आपको मैक्सिमम डिस्टेंस क्रियेट करनी है जब अभी जब आप खड़े हैं तो आप देखेंगे कि अब आपको आपके कंदे जितनी दूरी से बढ़ा कम जाए परंतो आसन को तरीके से करते हुए जाने देखेंगे त्रिकोन आसन दाइं पर के पंचे को मोड़े दाइं तरफ अब अपने दोनों हातों को खीचे दोनों तरफ से और श्वास को खाली करते हुए अपनी दाइं तरफ चाहिए जितना आराम से जा सकते हैं त्रिक को थोड़ी दिर के लिए रुख सकते हैं त्रिकोण आसन पोस्टर इंप्रूमेंट के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है सैटिका में भी बहुत अच्छा इसका प्योग माना गया है क्योंकि अच्छी खासी स्ट्रेच आपके देता है श्वास को भरते वे धीरे धीरे वाप आना है बिल्कुल आराम से यहीं से दूसरी बैलेंस बनाते हुए और अपने आपको सहज और समन जितना इज़ी आप जा सकते हैं उतना इज़ी आपको जाना है और वहीं से वापस आना है हाथ को आप चाहें तो आगे भी रख सकते हैं अगर आपको पीछे थोड़ी भी अ आपस आराम से अपने स्थान पर थोड़ी दिर के लिए बैठें अब हम बैठकर किये जाने वाले अभ्यासों की तरफ बढ़ रहें तो जब आप अपने स्थान पर बैठ चाहें तो एक बार सहज और सामान्य होकर आपने जो भी खड़े होकर अभ्यास किया हैं उनको देख च और फिर जो बैठकर किये जाने वाले अभ्यास के तरफ बढ़ रहे हैं तो उसके लिए पहले शरीर को पूरी तरह से तायार करें एक से दू लंबा गेहरा स्वान्पर ऑर अपने शरीर को पूरी पयर के तलवों को मिलाते हुए अपने तलवे आपस में तलवे रहेंगे कमरबिल्कुल सीधी रहेगी हाथ से उगलियों को इंटरलॉक करते हुए आप अपने पैर के पंजे पकड सकते हैं सजकता जिन लोगों को घुटने में किसी भी प्रकार का दर्थ है वो इस अभ्यास को ना करें कोई भी रिसेंटली सर्चरी होई है वो इस अभ्यास को ना करें बहुत अच्छा अभ्यास वीमिन्स के लिए पिकेस आपके जो ग्रोइन रीजन है जो आपके रीप्रोड़क्ट को कर सकते हैं आखों को बंद करके लंबा गहरा श्वांस लेना है और थोड़ी देर के लिए अपनी अप्डॉमिन ब्रीधिंग पर सजगता को बनाए रखना है फाइफ फूर थ्री टू थीरे से आखों को खोले तोनों पेरों को सामने की तरफ थीरे थीरे सीधा करें और आराम से थोड़ी देर के लिए शिथिल दंडासन में रुख जाए अगले अभ्यास जो हम करने जा रहे हैं वो भी बहुत खास है वो एक तरीकी से ट्विस्टिंग आसन है जो आपके शरीर म अगर कोई भी डायबेटी से रिलेटेट इशू आपको आ गया है तो उसके लिए वो रामबान है जिस अभ्यास को करने से आप अपने शरीर में जो ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाता है उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं और आपकी स्पाइन की ट्विस्टिंग करता है करना कैसे उस आसन को देखेंगे ठीरे से वापस दंडासन की स्थिति में आए वक्रासन के लिए अपने दाएं पैर के पंजे को मोडते हुए घुटने को मोडते हुए अपने बाएं घुटने के पास रखें आपने जो घुटना मोडा है ध्यान रखें वही हाथ आपका प कर सकते हैं जब बहुत जादा बढ़ जाता है तो आमोमन आसान नहीं हो पाता कि अपने एंकल को पकड़ना तो खीशतान नहीं करनी है धीरे-धीरे अभ्यास करते रहेंगे तो अपने पेट भी कम होगा और ये भी अपने पकड़ में आ जाएगा श्वांस प्रश्वांस सामाने रखना है गर्दन को घुमाते वे पिछे वाले कंदे की तरफ देखना है और विशेश ध्यान जब आप बैठे हुए हैं तो आपका जो पैर सीधा है उसका घुटना लोक रहेगा आप चाहें तो पंजय को अपनी तरफ खीज सकते हैं और अध पैर मोढ़ना है हाथ जो पैर मुढ़ा है वह हाथ पीछे जाएगा तब ही आपको twisting फील होगी항ए चेस्ट को maximum out करना है अपनी ठुड़ी को लेकर जाना है पीछे वाले कंदे की तरफ जितना हो सेके पैरलल करने की कोशिश करनी है और दोनों कंदों को एक सीध मे लाने का बहुत बढ़िया आखों को बंद करके आप अपने अप्डॉमिन मसेल्स के मुवमेंट को देख सकते हैं 5, 4, 3, 2, 1 धीरे से आखों को खोले, हाथ को रिलीज करें, पेरों को सीधा करें और आराम से थोड़ी देर के लिए शिथिल दंदासन में बैठ चाएं अगला जो हमारा अभ्यास है, उसके लिए आप अपनी स्तती को पुने सजकता के साथ देखेंगे हमारा अगला अभ्यास है गवमुखासन, उसके लिए आप अपने इस्थान पर पुने दंदासन के स्तती में आईए और धीरे धीरे अपने दाएं पैर को मोड़िये और अपने बाएं पैर को मोड़िये इस तरीके से मोड़ना है कि दोनों घुटने आपके एक दूसरे के उपर आ जाएंगे आपके दोनों एडियां आपके नितम के पास जाएंगी और आपके दोनों नितम आपके जमेन से लगे वे रहेंगे दोनों घुटने सहज और सामानने की स्तिती में ही आराम से एक दूसरे के पास रखना है श्वास को भरते वे जो पैर उपर है वही हाथ उपर की तरफ से खीशते हुए दूसरे हाथ को नीचे की तरफ से पकड़ लेना है अब जिन लोगों को हाथ पकड़ने में आसानी ना हो वो लोग किसी भी योगा स्ट्रेप दुपट्टा जो भी आपके पास अवेलेबल सोर्स हो उसका प्रयोग कर सकते हैं गोव मुखासन आखों को बंद कीजिए शरीर को देखे बहुत अच्छा अब्यास आपके ब्लड शुगर लेवल के लिए आपके हार्ट के लिए आपकी स्पाइन के लिए आपके नेक के लिए हाथों के लिए और अपनी थाई मसल्स के लिए एक तरीके से मेडिटेटी पोस्चर भी है गोव मुख अथार्थ गाय के समान शीतलता और शान्ती प्रदान करता है श्वास को भरते वे थीरे से वापस आँखों को खोले और दूसरी तरफ से अभ्यास को दोरा जाए ध्यान यही रखना है इन चीजों का कि जब आप अभ्यास कर रहे हैं उसमें अपने आपको बहुत जादा एकजर्ट नहीं करना है हम यहाँ पर बहुत लंबी होल्डिंग के साथ नहीं कर रहे हैं परन्तु जब आप अभ्यास को करें किसी देखरेक में ही करें और उसके जो आवरतियां हैं जो समय उसको रोकने के लिए हैं उसको बनाए रखें मिनिममम दस से बीस गिंती तक आप एक अभ्यास में जरूर बनें समय बढ़ने के साथ एक आसन को आप मिनिममम तीन मिनट के लिए भी होल्ड कर सकते हैं उसके अतिदिक प्रभाव को अपने शरीर पर महसूस कराने के लिए 5 श्वांस प्रश्वांस सामाने रहना चाहिए ब्रत को होल्ड नहीं करना है 4 3 2 1 धीरे से वापस यहीं से अब हम आगे की तरफ करेंगे अब हम लेट करके जाने वाल अभ्यासों की तरफ बढ़ रहे हैं तो आप अराम से अपने स्थान पर पेट के बल लेट चाहेंगे आ पेट के बल लेट रही है अपने आपको पुरे शरीर को देखना है और आप जो आगे की जो पेट के बल लेटकर किये जाने वाले आसन उनकी तरफ जा रहे हैं उसमें जो हमारा पहला आसन है वो है भुजंग आसन उसके लिए आप धान रखेंगे कि अगर आपको किसी भी कि अब्डॉमिन रिसेंटली सर्जरी हुई है इसको नहीं करेंगी इसमें सिर्फ इतना ही धान है कि आप जब इस अभ्यास को कर रहे हैं तो ओवर एक्जर्शन आपके अपने बैली रिजन पे नहीं डालना है अगर कोई भी रिसेंटली 6 मंद में डीप अब्डॉमिन ठुड्डी और आपका माथा जमीन पर रहेगा अब बिल्कुल धीरे धीरे श्वास को भरते वे अराम आराम से अपने शरीर को उपर की तरफ उठाना है भुजंग आसन जितना संभव हो जितना सहज हो उतना ही आराम से आपको उठाना है आखे खुली रहेंगी कुछ देर के लिए यहां पर रुकना है बहुत ही अच्छा अभ्यास आपके कमर के लिए फाइव फोर थ्री टू वान बिल्कुल धीरे धीरे नीचे थोड़ी देर के लिए रुकें और इसके काउंटर पोस के लिए शरीर को तयार करें दोनों हातों को यहीं से अपनी श्वास को भरते वे जो लोग संभव ना हो वो एक एक पैर के साथ बी कर सकते हैं अपी तो दोनों पैरों के साथ ठुड़ी जमीन पर रखना है डोनों पैर एक साथ उठाना है श्वान्स को भरते जो लोग दोनों पेरों के साथ नहीं कर सकते हैं, वो एक एक पेर के साथ भी कर सकते हैं, बहुत बढ़े, यहीं से आप अपनी कमर के बल आजाए, अब हम अपनी कमर के बल के जाने वाले अभ्यास की तरफ बढ़ेंगे, तो आप अपनी सुपाइन पोजिशन में अपनी कमर क बल रीड की हडडी के बल आप लेट जाएए थोड़ी देर के लिए अपने शरीर को शांत और स्थिर कीजिए हम आज कमर के बल लेट करके जाने वाले दो अभ्यास करेंगे जिसमें हमारा पहला है सर्वांगासन सर्वांगासन जो कि आपके शरीर के लिए एक तरीके से इनव बहुत ही अच्छा अभ्यास माना जाता है विशेश ज्यान यहीं रखना है कि किसी को भी बहुत जादा excess of weight है बहुत जादा तो उसमें वो लोग किसी chair का या वोल का support लेकर या किसी की देख रेक में ही अभ्यास को करेंगे चलिए देखेंगे सर्वांगासन कैसे करना है तो धीरे से अपने शरीर को एपनी कंदे से लेकरा आपकी कमर, आपके पईर पूरे जमीन से उपर की तरफ. ध्यान रखे आपके अंगोटे, आपकी आँखों के बिल्कुल उपर की तरफ रहेंगे, सर्वांग आसन, सर्व अंग आसन, सभी अंगों की पुष्टी करता है, मजबूती प्रदान करता है, और एक तरीके से inverted आसनास हैं, तो आपका जो heart का जो blood flow है, उसको भी बहुत जाद दिरे, एक तम आराम आराम से नीचे आना है, बैलन्स को बनाते हुए, धीरे से पेरों को जमीन की तरफ लेकर आना है, और सहज और सामाने सेती में, अपने आपको counter pose की तरफ लेकर जाना है, तो सर्वांग आसन है, उसका counter pose है, मज से आसन, तो हातों का support लेकर, counter pose तुरंद किया जाता है, आसन के बाद, थाकि उसके कोई भी खीचता नगर हुई है, कोई भी दर्द हुआ है, तो उससे वो neutral कर सके, चले, तो एक लंबा घेरा श्वांस लेते हुए, आसन की तरफ बढ़ेंगे, तो नों हातों का support लेंगे, और हातों की support से ही गर्दन को उठा कर, आ आपने शरील को गर्दन को हलका सा नीचे कर सकते हैं, सरल मत से आसन, मत से आसन, 5, 4, 3, 2, 1, धीरे से वापस, धीरे से वापस, शरील को सामानी स्थिती में छोड़ दीचे, आखों को बंद कीचे, सरल और सामाने, एक से दो लंबा घेरा श्वांस, और शरील को बिल्कुल श अभ्यास आप जरूर करें, जब भी आपको समय लगता है, इन अभ्यास के बाद 5 मिनिट के लिए अपने शरील को शवासन में बिल्कुल छोड़ दें, और उसके बात में सिर्फ अपने शरील को एक सजगता के साथ देच जाएं, कि कहां कौन से शरील की किस भाग में कोई अतनाव है या नहीं है, रिलक्सेशन बहुत ज़्यादा जरूरी है, थीरे से अपने हातों पेरों की उंगलियों को हिलाएं, अपनी बाई और करवट लें और थीरे से उठकर बैठ जाएं, हम समय के अभाव की वज़े से आपको बहुत लंबा रिलक्सेशन नहीं दे रहे शवासन के लिए, परन्तो आप जब अभ्यास कर रहे हैं, आप आराम से पांच मिनट के लिए शवासन का अभ्यास जरूर करें, चलिए, अब हम प्राणायाम की तरफ बढ़ेंगे, हमारा जो प्राणायाम का आज का अभ्यास है, वो है नाडशोधन प्राणायाम, अनुलो श्वासन को भरिये बिल्कूल धीरे-धीरे, अनुलोम विलोम प्राणायाम, और श्वासन को खाली करना है बिल्कूल धीरे-धीरे दाएं से, पुने श्वासन भरे बाएं से, खाली करे दाएं से, पुने भरे दाएं से, और खाली करे बाएं से, ये आपका एक आवरती प्रानायाम की इसको पांस से दस बार कर चाहें और अगर आपके पास समय बिल्कुल भी नहीं है अभ्यास करने का तो ध्यान रखिए आप अनुलों विलों प्रानायाम लगातार तीन से चार मिनट जरूर कीचे इसके प्रभाव आपको जरूर दिखाई देंगे श्वांस को भरते वे बाएन असी का रंदर से खाली करना है और तीरे से वापस आना है आखरी प्रानायाम का अभ्यास ब्रामरी प्रानायाम तीरे से हातों की शन मुखी मुद्रा बनानी है इंडेक्स फिंगर को अपनी आँखों पर रखना है Middle finger को lower part of the nose पे, ring finger upper lip पे, little finger lower lip पे, अंगुठे से अपने कान को बंद करना है, श्वांस को भर नाख से, होट आपस में मिले वे रहेंगे, ताथ आंदर से खुले वे रहेंगे, श्वांस को भरते वे, खाली करना है, हमिंग भी sound के साथ, तेरे से वापस आंकों को बंद ही रखना है अपने शरीर पर इस नाद के प्रभाव को feel the originence of the sound पूरी तरह से इस vibration को मैसूस करना है एक बार दिर गोम का उचारण और उसके बाद में शान्ति ओम का उचारण अकार उकार और मकार के साथ करना है भरिये लंबा गहरा श्वान आँ शांति आदि भोतिक आदि देविक और अध्यात्मिक हर प्रकार के दुखों से मुगते पूरा मन पूरा शरीर बिल्कुल शान्त दोनों हाथों की नमस्कार मुत्रा अपने माता पिता गुरु इस्ट को प्रणाम जीवन के हर पल के लिए समरपण और कृते किता का भाव प्रसनेता का भाव थीरे से दोनों हाथों में घशन कपनों माकृती अपनी पल को परकते वे थीरे थीरे मुस्कुराते वे वापस आ जाए बहुत बहुत धन्यवाद जी धन्यवाद तो आपका भी कि आपने इतने अच्छे से ये आसन और क्रियाएं हमें सिखाई और ये आपने बिल्कुल सही कहा कि जब हम इन आसनों को करते हैं क्रियाओं को करते हैं तो हमारे मुख पर एक प्रसंदा का भाव होना चाहिए ये चित्त प्रसन होना चाहिए और एक जो gratitude है और thankfulness है, उसकी feeling हमेशा रहनी चाहिए। ये सब हमने सीखा बहुत अच्छे से, लेकिन अब एक और बहुत ज़रूरी प्रशन है, कि क्या हमें आसन और क्रियाएं करने के साथ अपने खान पान का भी खास खयाल रखना चाहिए। इसलिए उसका खान पान बहुत जादा ही सहच और अच्छा होना चाहिए, जिसमें आप जो उसकी डाइट रूटीन है, जो मुझे लगता है कि सबसे अच्छा रहता है, कि वो अपने सुभे की जो पहली ड्रिंक है, जो पानी पीने की पहली है, जिसे हम कहते हैं उशा पान उसे से प्रारंब हो जाता है, तो अपना सुभे उठकर हलका गुन-गुना पानी पें, जिन लोगों को नीमबू से कोई अलर्जी नहीं है, वो नीमबू डाल कर भी पी सकते हैं, आद्रक का पानी भी पी सकते हैं, क्योंकि उसे उनको जो ब्लोटिंग या किसी भी प्रकार की दिक्कत होती है, वो नहीं होती है, रजदार फलो का सेवन करें, हरी पत्तेदार सबजियां खाएं, अच्छा व्यायाम करें, और आहार में शुद्ध सात्विक आहार जरूर ग्रहन करें, क्योंकि जैसा खाए अन, वैसा होगा मन, जी, बहुत अच्छी बात, आपने कही जैसा खाए अन, वैसा होए मन, और शुद्ध सात्विक आहार से बढ़कर तो कोई चीज ही नहीं है, कंचन माम, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतने अच्छे से हमें ये सारी चीजें बताएं, सिखाएं, और साथी सा धन्यवाद देना चाहेंगे, हमारी आपसे विदा लेने का, लेकिन हम आपको बता दें कि आप इस सेशन को दुबारा भी देख सकते हैं, हमारी यूट्यूब चानल NCERT Official पर, फिलहाल हम आपसे लेते हैं इजासत, लेकिन हम आपसे जल्द मिलेंगे, एक ऐसे ही नए रेलेवेंट सेशन के साथ, एक ऐसे ही ए बिना शांती की कुछ भी संभव नहीं है, और योग दोनों ही चीजों में हमारी मदद करता है, इसे के साथ ही मैं हरप्रीक और आपसे लेती हूँ विदा, नमस्कार